नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. भाजपा का एक गैंडा है, मैं इसमें पर्याप्त सम्मान जोड़ना चाहता हूं, इसलिए गैंडा स्वामी कहता हूं। जैसे त्रिदंडी स्वामी थे, जैसे करपात्री स्वामी थे, जैसे स्वामी रामदेव हैं, जैसे कभी कोई चंद्रा स्वामी हुआ करते थे, वैसे ही ये गैंडा स्वामी है। इतने आदर सूचक, सम्मान सूचक, भक्ति सूचक, भाव सूचक, गौरव सूचक, अतिरेक सूचक संबोधन के बाद भी आप में से कुछ लोगों का मानना हो सकता है कि किसी को गैंडा स्वामी कहना ठीक नहीं है। इसका जवाब देने की बजाय मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। अगर किसी आदमी को उसके डील डॉल के आधार पर गैंडा स्वामी कहना ठीक नहीं है, तो दुनिया की आधी आबादी को शूर्पणखा कहना कितना ठीक है? और अगर औरतों को शूर्पणखा कहना ठीक है तो भाजपा के उस नेता को गैंडा स्वामी कहना भी ठीक है। और ठीक ही नहीं है, बहुत सम्मानजनक है। यह गैंडा स्वामी भारत के लड़कियों को चरित्र प्रमाण पत्र बांट रहा है। हुजूर जैन समाज के एक कार्यक्रम में ज्ञान बांट रहे थे, वहां उन्होंने कहा कि लड़कियां इतने गंदे कपड़े पहनकर निकलती हैं कि पूछिए मत। महिलाओं को हम देवियां कहते हैं, लेकिन उनमें देवी का स्वरूप नहीं दिखता, शूर्पणखा जैसी दिखती है, मतलब कुछ भी। अव्वल तो किसी भी महिला को शूर्पणखा कहना एक गंदी, ओछी, घटिया और घिनौनी मान सकता है। यह न केवल नजरों की गंदगी है, बल्कि दिमाग और दिल की गंदगी भी है। आप औरतों को कैसे देखते हैं यह उसका सबूत है। तो इस गैंडा स्वामी का नाम है कैलाश विजयवर्गीय। भाजपा के बहुत बड़े नेता हैं, महासचिव हैं, मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री होने की ख्वाहिश रखते हैं। इनकी तमन्नाएं हैं कि भारत की सारी महिलाएं सीता की तरह दिखनी चाहिए, राधा की तरह दिखनी चाहिए, द्रौपदी की तरह दिखनी चाहिए, और नहीं तो ये उनके चरित्र का चीर हरण कर देंगे। लेकिन सर जी ये भी तो देखो कि ये बोल कौन रहा है। महाराज कभी अपनी शक्ल भी तो आईने में देखा करो। गैंडे भी सोचते होंगे कि यार हमारी सुंदरता का विस्तार मनुष्य प्रजाति तक है, यह तो कभी किसी ने बताया ही नहीं। तो कैलाश विजयवर्गीय जब आईने के सामने खड़े होते होंगे तो क्या सोचते होंगे? मैं ही शाहरुख खान हूं, मैं ही सलमान हूं, मैं ही दिलीप कुमार हूं। अच्छा, मुसलमानों के नाम से तो इनको छींक आती है ना, तो सोचते होंगे कि मैं ही राजेश खन्ना हूं, मैं ही राजेंद्र कुमार हूं, मैं ही शाहिद कपूर हूं। कैलाश विजयवर्गीय आईने के सामने कहीं ऐसा तो नहीं सोचते कि मैं ही ऋतिक रोशन हूं, मैं ही कार्तिक आर्यन हूं, मैं ही रणबीर कपूर हूं। हंसिए मत, आप ही बताइए, कैलाश विजयवर्गीय अपनी आंखों के नीचे के लटके हुए मांस के लोथड़े को देखकर, सत्तर किलो की तोंद को देखकर, गालों के विस्तार को देखकर कभी सोचते होंगे कि वो तो गैंडे की तरह दिखते हैं? आपको अजीब लग रहा होगा, मेरी भाषा, मेरे लहजे आपको असभ्य लग रहे होंगे, लेकिन सीधा सवाल यह है कि अगर कैलाश विजयवर्गीय अपने आप को गैंडा स्वामी मानने को राजी नहीं है तो वो महिलाओं को शूर्पणखा होने का सर्टिफिकेट किस हैसियत से बांट रहे हैं?
ये उस बीजेपी के महासचिव हैं जो नारी सम्मान के नारे उछालती है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ जैसे जुमले उछालती है। प्रधानमंत्री तो इतने भावुक हो जाते हैं कि पूछिए मत, शर्म आती है कैलाश विजयवर्गीय पर। वो कहते हैं कि महिलाओं को हम देवियां कहते हैं, लेकिन उनमें देवी का स्वरूप नहीं दिखता। लड़कियां इतने गंदे कपड़े पहनकर निकलती हैं कि वो शूर्पणखा जैसी दिखती हैं। उन्हें लड़कियों में देवी देखना है, बेजान और अनबोल पत्थर की मूरत, जिनको दीवारों में जड़ के ये आरती उतार सकें, दरवाजे के पीछे कैद कर सकें, उनके नाम पर करोड़ों अरबों का राजनीतिक धंधा कर सकें। विजयवर्गीय को हवाई जहाज उड़ाती लड़कियां, विश्वविद्यालयों में पढ़ती पढ़ाती लड़कियां, फिल्मों में अभिनय का लोहा मनवाती लड़कियां, प्रयोगशालाओं में शोध करती लड़कियां, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धाओं में मेडल जीतती लड़कियां, पत्रकार बनकर सवाल पूछती लड़कियां, अफसर बनकर देश चलाती लड़कियां, खेतों में काम करती लड़कियां, जुलूसों में नारे लगाती लड़कियां, संविधान की बात करती लड़कियां, लोकतंत्र के लिए जेल जाती लड़कियां, बराबरी के हक के लिए अपने आंचल को परचम बनाती लड़कियां, गंदी निगाहों में नाखून गड़ा देने वाली लड़कियां, हंसती हुई लड़कियां, जीती हुई लड़कियां, प्यार करती हुई लड़कियां, प्यार पाती हुई लड़कियां, नदियों की तरह झूमती हुई लड़कियां, हवाओं की तरह खिलखिलाती हुई लड़कियां, समंदर की तरह डूबती उतराती लड़कियां, रेत पर अपने निशान बनाने वाली लड़कियां, पहाड़ों पर मुक्का मारने वाली लड़कियां, घनेरे जंगलों को हसरतों की हथेलियों से सहलाने वाली लड़कियां पसंद नहीं। इसलिए वो ऐसी तमाम लड़कियों को शूर्पणखा कहते हैं। कैलाश विजयवर्गीय होते कौन है? किसी को शूर्पणखा, सीता, मंदोदरी, ऐश्वर्या, आलिया, नरगिस या मधुबाला का सर्टिफिकेट बांटने वाले। लड़कियों सुनो, तुम मानोगी इनके ऐसे बेहया दस्तूर को? मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। इस गंदी मानसिकता के साथ जो भी खड़ा है वह कुछ भी हो सकता है, अच्छा इंसान तो नहीं हो सकता। हम कहां से कहां पहुंच गए और भाजपा के लोग अपनी गंदी सोच से बाहर निकलने को राजी नहीं। अच्छा, यह केवल मानसिकता की बात नहीं है, यह एक सामूहिक राजनीतिक चरित्र को भी दिखाता है कि आपकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग किस तरह की है। आपको याद होगा पिछले साल उत्तराखंड के तत्कालीन मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने भी रिप्ड जींस पहनने वाली लड़कियों के बारे में बिल्कुल ऐसी ही घटिया टिप्पणी की थी। उन्होंने कहा था, एक बार फ्लाइट में एक महिला बैठी थी, वो एक एनजीओ चलाती थी और उनकी जीन्स घुटने से फटी हुई थी। उन्होंने बाकायदा एक सभा में इसका जिक्र करते हुए कहा था कि एनजीओ चलाती हैं, घुटने फटे दिखते हैं, समाज के बीच में जाती हो, बच्चे साथ में हैं, क्या संस्कार दोगी। इसके बाद भी बहुत बवाल मचा था। फिर तीरथ सिंह रावत ने माफी मांगकर जैसे तैसे जान छुड़ाई थी। लड़कियों की टांगे, कंधे और बाजू घूरने वाले नेताओं को कभी कुंभ के मेले में जाना चाहिए और एक खास किस्म के बाबाओं के बीच रहना चाहिए। वहां उन्हें साक्षात राजा रामचंद्र के दर्शन हो जाएंगे, उनका आशीर्वाद लेना चाहिए।
छोड़िए बाबाओं को, अपने साथियों को ही देख लेना चाहिए, लेकिन मर्दों को आधा आधा कुंतल की तोंद दिखाने में कोई दिक्कत नहीं, और औरतें पसंद की जीन्स पहन लें तो गेंडा स्वामियों का खून खौल उठता है। अरे महाराज, कभी अपनी शक्ल भी तो देखा करो आईने में, पता चल जाएगा कि आदमी में अदरक के गुण आते हैं तो क्या होता है। वो कहीं से भी फैलने लगता है और कालांतर में यह पता ही नहीं चलता कि उसका मूल आकार क्या था। दरअसल कैलाश विजयवर्गीय का विवादित बयानों से पुराना नाता है। लड़कियों को लेकर वो अक्सर ऐसे घटिया बयान देते रहते हैं। बात है अगस्त 2022 की, जब बिहार की पॉलिटिक्स पर बात करते हुए उन्होंने एक ऐसा बयान दे दिया था जिस पर सियासी हंगामा खड़ा हो गया था। दरअसल विजयवर्गीय से जब नीतीश कुमार के पाला बदलने को लेकर सवाल किया गया था तो उन्होंने कह दिया था कि जैसे लड़कियां बॉयफ्रेंड बदलती हैं वैसे नीतीश सहयोगी दल बदलते हैं। इससे पता चलता है कि महिलाओं को लेकर कैलाश विजयवर्गीय ही नहीं, ऐसे तमाम नेता भयानक कुंठा से भरे हुए हैं। स्त्री पुरुष संबंधों को लेकर यह हरगिज सहज नहीं। ये कुंठित लोग औरतों की नजरों से नजर मिलाकर बात ही नहीं कर सकते। अगर कर पाते तो उनकी नजरें फिसलकर उनके पैरों पर नहीं चली जाती। क्या कैलाश विजयवर्गीय या तीरथ सिंह रावत किसी मर्द की टांगे देखकर बातें करते हैं? और अगर नहीं करते तो उन्हें कैसे पता चलता है कि किस औरत की जीन्स फटी हुई है, किसका कुर्ता फटा हुआ है, किसका टॉप छोटा है या किसकी बाजू छोटी है? ऐसे लोग जब औरतों को शूर्पणखा कहते हैं तो उनकी बुद्धि, उनकी सोच और उनके विवेक पर तरस आता है। औरतों के बारे में ऐसी भद्दी सोच रखने वाले किसी भी देश के लिए नासूर होते हैं। हमारा दुर्भाग्य है कि भारत में ऐसे लोग देश चलाते हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। जहां कहीं भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं लाइक जरूर करें और कमेंट करेंगे तो हमें और अच्छा लगेगा। नमस्कार।